हलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब आई होब आप सब भी बहुत अच्छी होंगे तो फ्रेंड्स आज कोई व्लॉग लेके मैं नहीं आई हूँ आज मुझे करना है हेर ओइलिंग क्योंकि कल मुझे हेर वाश करने हैं अपने बाल दोने हैं तो मैं बाल दोने से एक दिन पहले र वीडियो को और बहुत अच्छे-च्छे कमेंट किये उसके लिए थैंक यू तो उन सभी के कमेंट आ रहे हैं कि दीदी आप कौन सा उयल यूज करते हो और किस तरह से आप बालों में तेल लगाते हैं तो फिर मैंने सोचा चलो मैं आज तेल लगा ही रही हूं आप सभी के स जरूरी है जैसे हम पेड़ों में पानी देते हैं उसी इसाब से भालों में भी यूए बेज़ बहुत जरूरी है क्योंकि परीशान करते फिर वो तो चलिए मैं जल्दी से दिखा देती हूं कि मैं तेल में क्या क्या डालूंगी तो सबसे पहले जो तेल यूज करती हूँ वो करती हूँ सरसो का और मैंने इसमें डाला हुआ है सरसो का तेल जो हम किचन में यूज करते हैं उसके साथ मैं मिक्स करूंगी यह अलो वीरा जेल, एड करूंगी तो मैं यह जब भी मशाज देती हूँ, मतलब अपने बालों में ओईल लगाती हूँ, तब मैं यह जरूर डालती हूँ, जो हमारे घर में लगा हूँ है, हम वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं निकाल पा करना है ऑपने बालों में और एक साथ में निकाल लेती हूं मैं तो चलिए उससे पहले हमको क्या करना है अपने बालों में ओईल लगाने से पहले अपने बालों की कंगी कर लेनी है तो पहले मैं कर लेती हूँ अपने बालों की कंगी फिर मिलती हूँ आपसे तो मैंने अपने बालों को अच्छे से सुलजा लिया है है तो चलिए अब मैं दालती हूं इसमें तेल है तो मैंने इतना तेल डाला है इसमें एसिदिक हो एक जालती हूं मैं अब एको झाल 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 अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है हमको ताकि यह तेल में अच्छे से मिक्स हो जाएं तो यह देखिए अच्छे से एकदम मिक्स हो गया है तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ आपको लगा के तो सबसे पहले हम इस तरीके से अपनी मांग निकालते जाएंगे और यासे लेंगे तेल अपने फिंगर प्रेंट्स में और इसी तरीके से हम लगाते जाएंगे और यह अच्छे से बालों की जड़ों में लगना चाहिए तब भी हमारे बालों में फायदा देगा यह अब ही मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी लगा रही हूँ क्योंकि फिर वीडियो बड़ी बन जाती है ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पेल लेना है और ऐसे ही सब में लगा लेना है अच्छे से और इस तरह लगाने से जो बालों में रूसी होती है जिसको बोलते हैं डेंडरफ वो भी नहीं होता है और बाल धूने से पहले आप तेल जरूर लगाएं क्योंकि हमारे बालों में तेल बहुत जरूरी है और इसी तरीके से हम लगाएंगे अब पीछे की तरफ ऐसे ही मांग निकाल निकाल के हैं तरीके हैं अब एक्ट कि उसके बाद आपको क्या करना है थोड़ा से यह ओई लेना है इस तरीके से और फिर ऐसे कि हतेलियों पर यह से रगड़ना है और फिर इस तरीके से नीचे की तरफ आना है इस तरीके से हमें नीचे की तरफ भी लगाना है यह और इसको ऐसे रबनी करना है है क्योंकि उससे बाल अलग जाएंगे और बहुत तूटते हैं फिर ऐसे ही इसको लगाती हुए लाना है फिर लूंगी मैं इसी तरीके से यह देखिए और ऐसे ही हतेलियों गया से रफ करना है और इस तरीके से लाना है हुआ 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 है अपने फिंगर प्रिंट से ऐसे राउंड राउंड हलके हलके हातों से मसाज देनी है बालों में यहां शुरू करना है और ऐसे राउंड राउंड करते करते पीछे की तरफ जाना है हुआ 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 है जो हो जाएगी थोड़ा सा उइल हमको यहां पर डाल लेना है यहां पर और ऐसे ऐसे थपकी से देनी है इस तरफ से और फिर इसी तरीके से करना है राउंड राउंड फिर बना लेना है हमको अपने बालों में बन तो बस इसी तरीके से हमको हे रोलिंग करनी है चलिए अब इस वीडियो का एंड मैं यहीं करती हूँ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको यह वीडियो थोड़ इसी भी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लेना मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ब बड़नाइट, बड़नाइट, बड़नाइट।